लास्ट वीडियो में हमने किये थे टेंपल्स ओफ इंडिया यह उसी का एक पार्ट है ठीक है और इसमें भी हम कुछ 12 ते 13 टेंपल्स लर्न करेंगे टेक्से तो सबसे पहली बात जो मैं आपको कहूंगी कि हमेशा पिचर में खुद को जरूर लाना अपने आपको इमेजिन दोनों का कहने का मतलब क्या हुआ कि जो आपने जो वीडियो देखी है या फिर पिचर देखी है जो आपको के सामने चीज़े हुई है वो आपको हमेशा याद आती है तो हमेशा आप से लेटी चीज़े आपको याद आती क्योंकि आपके सामने हुई होती है ठीक है तो यह can learn एम मूद्य स्टूप ऑर सांची का सपूत सन्य को सब्सक्रागई से ले रहे हैं हम खुजाना तो ट्रिक हमारी क्या बनती है मध्यपदेश मतलब मिडल में मतलब अफसर से बहले हम म trip ऐसांची नाम की लड़की है वह खुजा रहा है इंध मिडल आउसका था एप जिया सब फुजा कर रहे हैं जिसके वज़े से सब डिस्टरब हो रहे हैं देखकर तो क्योंकि वो बहुत अच्छा बेटा है तो वो उसकी ममा समझा रही है कि बेटा नहीं खुजाना नहीं है ठीक है तो ये सब क्या हो रहा है आपके आपकों के सामनी हो रहा है आप जब टेंपल में हैं तो middle of the prayer बीच में क्या हो रहा है सांची का सुपुन खुजा रहा है और जब ये prayer के बीच में पूजा के भीच में खुजा रहा है ठीकिए जिससे के आप भी disturbed हो रहा है तो क्या हुआ मद्यप्रदेश में मतलब ब्लाइड और यहां पर कौन को मंदिर है वैंकतेशपरा से हम लेते हैं वैंका बैं जो काड़ चलाने वाली वैंड होती है और महा नंदी टेमपल महा नंदी में महानन ले रहें नंदी आपको पता ही है कि जो काव का बेडा जो बेबी हुता है उसको हम नंदी हो जोछते है ठीके महानंदी और लेपक्षी टैंपल यहां पर क्या है लेपक्षी पक्षी मतलब बर्ड ठीके ओके तो अब हम ट्रिक बनाते है अंदा ठीके बलाइन वैन का ओनर बैंकर डेशवरा वैन का ओरनर महा नंदी को टेंपल में लेकर आया है मतलब आप टेंपल में खड़े हो और आपने क्या देखा एक वैन का ओनर अपनी कार्ड में वैन में वो ब्लाइंड है अंधा है वो क्या लेकर आया है एक नंदी को लेकर आया है महाननदी को लेकर रहा है टैंपल में और क्योंकि वो ब्लाइंड है ओसे को बिकूल पता नहीं चला। कि उसके हाल से ईक पक्षी आया और उसके हाल से उसनननदी को उड़ा कर ले गया। ठीक है उसे नहीं पता चला क्या हुआ हूआ आप देख रहे हैं कि मंदीर में जब आप खड़े हैं तो आपने देखा एक अंदर वैन का ओनर जो है एक महानंदी को लेकर आया था और उसको एक पक्षी लेकर चला गया वके नेस्ट करते हैंутra Pradpee उत्तप्रदेश मतलब मिलकर बीकि वुत्तर से हम लेते हैं उत्तर मतलब आंसर ठीकिंड और यहां के टेंपल कोन राम जनबुमि एम सेम रखते हैं राम जन्म बुमि कृष्ट्टर OP G से कहते हैं कि for example, आप temple में है, wishing कीजे, और temple में normally क्या हुता है, पंडिज जी ग्issements देर होते हैं, और उस ग्यान के बीच में वह आप से question कर लेते हैं, और एक बार क्या हुआ कि आप temple में बैठ हुए हैं, और आप से question पूछा जा रहा हैं, और आपको उत्तर देना है, आपको क्या उतर देना था कि पूरे विश्व में क्योंकि पंडेज जी है कभी यह नहीं कहते पूरे पृत्वी पे वह उनकी अपनी अलग लेंग्वेज होती तो उन्होंने क्या पूचा था पूरे विश्व में बताओ जनम भूमी और क्रिशन भूमी कहां है और उन्होंने आपको हीट भी दिया कि सारे क्वेशन सारनात सारे क्वेशन के आंसर लाइन में ही है क्वेशन में ही है उत्तर दो और आप फस्क दे थे बहुत बुरी तरह से तो आपको क्या बताना है इन सभी का अनसर क्या हो सकता है उत्तर प्रदेश आपको उत्तर दे रहा ही ठीकेяж तो उत्तर प्रदेश कहां पर उत्तर प्रदेशम in taples को broken विश्वनाज टेमपल, राम जनम भूमी टेमपल, कृष्ण जनम भूमी टेमपल और सारनाथ टेमपल, टीक है, ट्रिक दुबारा करते हैं, आप मंदिर में बैठे हैं और अचानक से ज्ञान देते हैं पंडित आप से पूछ रहे हैं कि उत्तर दो, आप उत्तर दो, कि पूर ने कहा उत्तर, तो वो ही उत्तर ही था, ठीक है, I hope कि आपको clear हो गया होगा, next चलते हैं गुजरात, गुजरात में हम keyword लेते हैं, गुजर, गुजर मतलब expired हो जाना, ठीक है, और यहाँ पर कौन से टेमपल है, सौमनाथ, सौमनाथ, इन तोनों को हम अलग लग यूज ठीक है, मंडे, ठीक है, और क्या है, द्वार का अदीश टेमपल, द्वार का से हम द्वार ले लेते हैं, ठीक है, तो आप एक बार, फिर से imagine कीजिए, आपके और experiences मंदीर के साथ क्या जुड़े होएं, कि आप एक बार सौमवार को, सावन का सौमवार लगवा है, सावन में क्योंकि हम हिंदी में इतना घंडी टेल में क्यों जा रहे हैं, क्योंकि हम मंदीर से जुड़ी बाते कर रहे हैं, तो हम द्वार बोलते हैं, डोर नहीं बोलते हैं, ठीक है, तो मंदीर में द्वार जो थे, वो बंद थे, क्यों कि जो वहां के पंडित जी थे, वो ध्यान ल दिल लगाते उनको मौख्श प्राप्त हो गया उसकी की ब cathedral ждतेने आप जो वहां के पंडित हैं गुज्जर गए हैं ठीक है I hope कि जितने भी मैंने आपको करा रही हूं सभी आपको on the spot learn हो रहे हैं ठीक है अपने आपसे एक बार हफते में हफते के बाद आप जरूर ये question पूश के देखना कि क्या मुझे ये सभी learn है और मैं next वीडियो में थोड़े से और टैप बले कराऊंगी so please मेरे चैनल को subscribe किजिए so that कि आपको update मिलते रहे हैं कि मैंने कौन से वीडियो upload किये okay